जब आप pm kisan के ऑफिशियल website को विजिट करके नो योर status के माध्यम से अपने नेक्स्ट पेमेंट का status चेक करते हैं, तब आपके सामने एक नया प्रॉब्लम शो करता है कि your mobile number is duplicate और invalid, please update your mobile number. और इसके वजह से आप अपना status भी नहीं चेक कर पाते हैं। तो देखिए, आज के इस video में बेसिकली हम जानेंगे कि कब यह प्रॉब्लम शो करता है और कैसे हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और एट द एंड इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के बाद फिर से अपना status चेक करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं इस video को। video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वेबसाइट का लिंक आपको मिल जाएगा, जहां से इजीली आप इस पेज पे रीडायरेक्ट हो सकते हैं। नेक्स्ट हम डाउन साइड स्क्रॉल करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ है नो योर status. अब हम इसे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट देखिए, अगर आपको status चेक करना है तो यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना होगा और साइड में जो कैप्चा दिया हुआ है उसे आपको कैप्चा कोड में फिल कर लेना है। नेक्स्ट गेट ओटीपी, अब हम इसे क्लिक करेंगे। देखिए, अब आपके सामने एक नया प्रॉब्लम शो कर रहा है कि your mobile number is duplicate और invalid, please update your mobile number. और इसके वजह से आप अपना status भी नहीं चेक कर पा रहे हैं। नेक्स्ट हम ओके को क्लिक करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अपडेट मोबाइल नंबर से रिलेटेड एक न्यू पेज ओपन हो गया है। नेक्स्ट हम यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करेंगे और डाउन साइड जो कैप्चा दिया हुआ है उसे हम यहाँ पर फिल करके सर्च पे क्लिक करेंगे। देखिए, आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे सिक्स डिजिट का ओटीपी चला गया है। अब आप उस ओटीपी को डाउन साइड यहाँ पर फिल कर लेंगे। नेक्स्ट हम वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जो प्राप्त ओटीपी था वो वेरीफाइड हो गया। नेक्स्ट डाउन साइड स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर देखिए फार्मर से रिलेटेड सारे डिटेल्स दिए गए हुए हैं।
नेक्स्ट डाउन साइड दिया हुआ है इंटर न्यू मोबाइल नंबर। तो अब हम यहाँ पर एक नया मोबाइल नंबर फिल करेंगे, जिस मोबाइल नंबर को आप इस स्कीम में रजिस्टर्ड करना चाहते हैं। उसके बाद हम गेट ओटीपी को क्लिक करेंगे। नेक्स्ट देखिए, आपके उस मोबाइल नंबर पर फोर डिजिट का ओटीपी जाएगा। नेक्स्ट हम उस ओटीपी को यहाँ पर फिल कर देंगे। नेक्स्ट हम वेरीफाई को क्लिक करेंगे। नेक्स्ट डाउन साइड दिया हुआ है click for update mobile number. Next हम इसे क्लिक करेंगे।
अब आप देख सकते हैं कि आपके pm kisan से एक नया मोबाइल नंबर ऐड हो चुका है। अब हम pm kisan के ऑफिशियल website पे चले आएंगे। नेक्स्ट हम नो योर status पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर फिर से रजिस्ट्रेशन नंबर और साइड में जो कैप्चा कोड दिया हुआ है उसे हम फिल कर लेंगे।
नेक्स्ट सर्च पर क्लिक करेंगे। अब आप इजीली देख सकते हैं कि आपका status यहाँ पर शो करने लगा और जो पहले प्रॉब्लम दे रहा था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। एट द एंड अगर आपको video अच्छा लगा तो video को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। So thanks for watching this video.